हेलो दोस्तो अस्सलाम अलाइकूम कैसु आप लोग उमीद है सब ठीक ठाक होंगे अलहम्दलिल्ला मैं भी ठीक हूँ आज हम बनाएंगे छोटा मोटा भूग लगा है इसलिए एक छोटा सा एक नास्ता बनाएंगे उसके लिए थोड़ा चिकिन का कीमा लिया है यह बोलेस च तीन चार हारा मिर्च हारा धनिया दो तीन रोस्तों थोड़ा सा अध्रक सच छोटा सा चप करके तठलिया है और एक मेजरबन काप का एक काप सूजी चलिए आप चूलो का पस अब चूलक पस आगाई है एक खिराई पैन बिठा दिया चूलो भी जला दिया आप इसमें डाल देंगे तो चमुशकरिक तेल असाब इतना इतना है डालेंगे तेल गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा सा जीरा और काटा हुआ अधरुक और जो काटा हुआ रस्षन यह भी डाल दिया है दाल दूसको अच्छी से थोड़ा देकार लेती हूँ गूल देती हूँ थोड़ा आप डाल देंगे पियाज इसको भी अच्छी से घूलेंगे अब धालेंगे थोड़ा सा मक्षन यह ज्यादा बिरावन नहीं करना है थोड़ा बूत सटे करना है आप डालेंगे चीकिन इसमें इस तरह से डालेंगे अब इसमें मसाला डालेंगे थोड़ा भूत थोड़ा सा होल्दी पाउटार थोड़ा सा धोनिया पाउटार थोड़ा सा नाल मिर्च पाउडर एकास मिरी मिर्च थीका नहीं होगा थोड़ा सक गरों मसाला पाउड़ा बस इतना ही मसला और नहीं चाहिए इसको अच्छी से घूल लेती हूँ आप चाहे तो इसमें बहुत सारे सोबजिया में डाल सकते हूँ मोटोर, सिमला मीच आप नमन पसल सब जिया अभी तो मैं इतना ही बाराएंगे आप डालेंगे एक तमस्करी मैं इधा इसमें थोड़ा सा घुनाई कर लेंगे इधार से अच्छी से घुनाई हो गया है अब इसमें मिला देंगे अब इसमें डालेंगे काटा हुआ हरा मीच और हरा धुनिया डालके इसको अर्ची से मिला लेंगे अब डालेंगे इसको अर्ची से दवा दवा के जो कीमा है इसको एक करके छोडा लेना अब इसको ठंडा करने देंगे इसको ठंडा करेंगे इसको ठंडा करेंगे बन गया है पैनल लूप अब दूसरा एक मेंजरू बनाएंगे इसके लिए एक कप नी विसी कप का दो कप नी चाहिए इसको दूकप का दो कप नी चाहिए फिरका नीच अब गया अक्हूं स्वादोन साथ नेमोक आप डालेंगे एक चमुस्करीब तेल थोड़ा सा तेल डाला है अप इसको अच्छी से हीला के मिला लेंगे जब गर्म हो जाए एक बॉयल होने देंगे पानी में बॉयल आचुका है आप डालेंगे एक मिजरमन कब का एक कब सुझी लिया है आप आपका मिजरमन कर लेना कोटूरी इसे काप से जैसे भी हो बिश्मिलाहिर रफ्मान इराहीम इसको अच्छी से हीला के मिला के अब इसको एक डो फरम में लाएंगे जैसे अटाका डो बानते है इस तरह दिख सकते हो आगिया है अटाका डो का फरम में आगिया है इसको थ्रुद्जन के लिए ठाग देती हूं अब ठांडा हो जाएगा तब इसको च्छाएंगे अब हमारे मीश्रण बॉर्तन में डाल दिया है अब इसको थ्वार सा ठांडा होने देंगे एक दो जैसे हाथ से मॉल लेंगे एहाल की गरूम है गरूम् कर दो जाई से बना लेना अपना हाथ काती हूँ अब एक एक लेची काट लेंगे इस तरह गोल गोल एक लोची काट लेंगे इस तरह गोल गोल कर देंगे इस तरह सारी काट लेंगे इसको सारे लेची काट लिया है अब इसको बेलना है अब इसको बेनने के लिए एक लेचिला ले ले लेंगे इसको इस तरह से घूमा के ऐसे चेप्टर बना लेंगे अब थोड़ा सा आटा छिड़ाग देती हूं अब इस बेरवनी से हलका सा ऐसे बेल देंगे अब इस तरह से बेनना है अब इसका अंदर डालेंगे चीकिन का मिश्रान एक चामस बहुत ही टेस्टिंग है कि हेल्दी नास्ता बन जाएगा भाच्चा लोग का टीपिन में भी दे सकते हो इस तरह से मोड लेंगे इस तरह से मोड लेंगे इस तरह से मोड लेंगे इस तरह से सारे मोड लेंगे इस से छोड़ा भी बना सकते हो इस से बड़ा भी बना सकते हो इस से मीडियम स्याइज का बहुत ही अच्छा लागेगा इस तरह से बना लेती हो इसी में राग देती हूं अब रखके बद दूसरा एक बना लेती हूं इसमें भी आटा शिराख देती हूं तो रसल बेल लिया है अब इसमें भी चीकिन का मिश्रन दे देती हूं अब इस तरह से मोड़ देंगे अब जोरूर बना के देखना बहुत अच्छा लागेगा खाने में अब इस तरह समें सारे माना लेती हूं दोस्तो हमारे सारे बन गया है अब इस तरह से मोड़ लेंगे अब देख सकते हूं सारे बना लिया अब इसको फिराई करने का बारी इतना सारे बने हैं अब इसको फिराई कर लेती हूं अब चुलो के पास आगाई हूं कोडाई भी बिठा गया पहरे से तेल भी डाल दिया गरूम भी हो चुका है अब एक एक करके फिराई करने डालूंगी बिश्मिल्लाहरु रुख्माने रहीं इसको पॉलट दिया है करके देखे थोई दिर बाद ही इसको पॉलट देना साथ साथ पॉलट माद देना नहीं तो तूट जाएगा और एक एक बार पॉलट देती हूं अब देख सकते हो कितना अच्छा सा फिराई हो रहा है उटा नहीं है बहुत अच्छा लाएगा खाने में जुरूर एक लाइक कर देना और घर में बनाना बचलों के लिए बच्चे बुड़े सबको अच्छा लगेगा अब इसको उठा लेती हूं एक करके अब देख सकते हो बहुत ही अपनम करारा खास्ता बना है और बाकी सारे इसी तरह बना लेंगे दोस्तों हमारे सारी सिनक्स तयार हो गया है बहुत अच्छा बना है बहुत बढ़िया बना है बहुत ही खास्ता है आप देख सकते हो बहुत ही खास्ता किस्पी जोरूर एक बार घर पे बना रहा यह बच्चा का टिपिन में भी दे सकते हो एक देने से पेट भी भर जाएगा मून भी भर जाएगा तन मन सब भर जाएगा और खाने में बहुत ही लाजबाब टेस्टिंग जोरूरी नहीं है जो चीकीनी डालो आपके पास आलू है तो आलू का साथ भी बना सकते हूं तो आप कर देती हूं पिलेट बहुत ही अच्छा खास्ता बना है चलिए रेशीपी देख लेती हूं रेशीपी अच्छा लागे जोरूर एक लाइक कर देना चैलिंग पर नया है तो एक सब्सक्राइब ही कर देना ताहिए जब नया वीडियो डाले आपके पस तुरह चला जाए और अच्छा है बहुत ही अच्छा वाना है सच में थोड़ा सा एक कप सूजी से थोड़ा सा चिकिन था इतना सारे बढ़िया नस्ता वाना है आप सच क बहुत ही अच्छा वाना है बाहर से किस्पी है और अंदर से नारूम है खाने में बहुत ही टेस्टिंग है जोरूरी नहीं है जे तेल से ही फिराई करो दो ही चीज पका हुआ था आप चाहे तो इस्टिम भी कर सेकते हूँ अब इस तरह खाया करो बहुत ही अच्छा लगेगा अब चुलिए रेसी पे देख लेती हूँ रेसी पे अच्छा लागे जोरूरी रेक लाइक कर देना और खूस रहना मुस्कुराते रहना अल्लापेज नच्छा आप लोड़ी रेसे लोड़ीज जी रेसे बादल कर दो हैं तया मुस्का चाहे जागे। परम शबता है झाल को झाल को जल्म सेकते हैं अब कर दोख बना ड्सक्तूब़ीज़ीज़ेगा है